नमस्कार आप देख रहे हैं रिपाप्लिक भारत का डिजिटल प्लाटफॉर्म मैं हूँ आपके साथ स्रुस्टी पांडे लोगसभा चुनाव सरपर हैं आपको बता दे कि आप 20 दिन से भी कम का समय बचा है चुनावों में लेकिन ये चुनाव की प्रक्रिया कैसे होती है एक सांसत कैसे चुना जाता है आज हम आपको अपने इस वीडियो के जरिये बताने की कोशिश करेंगे आप सभी को पता है भारत एक लोग तांतरिक देश है यहां पर किसी विशह पर कानून बनाने का अधिकार संसत को होता है संसत के तीन अंग है लोगसभा राज्यसभा और राश्वती भी लोगसभा में सदस्यों की संख्या 545 है और ये सीधे तोर पर जनता द्वारा प्रदेश में हैं यहां से 80 संसत नर्वाचित होते हैं और आज हम आपको संसतों की चुनाव वेतन और भत्ते के बारे में जानकारी देने वाले हैं सबसे पहले जानिये कि संसतों का चुनाव आखर होता कैसे है समिधान की अनुछेत 89 से लेकर 122 तक संसत के बारे में ये लिखा हुआ है लोगसभा को निम्न सदन की नाम से भी जाना जाता है और ये ब्रिटिश पारलियमेंट पर बेज़ है लोगसभा संसतों का चुनाव प्रतिक्ष रूप से जनता की जरिये ही होता है लोगसभा सदस्यों का कारिकाल 5 सालों का होता है सभा की सदस्यों की अधिक्तम संख्या 552 होती है जिसमें 530 संदस्य राज्यों और 20 संदस्य संग राज शेत्रों का प्रतिनिधित्ट करते हैं हर राज्य में सीटों का बटवारा राज्य की जन संख्या के आधार पर होता ह लोगसभा में SC और ST समुदाई के लिए 131 सीटे आवंटित की जाती है जिसमें 84 SC और 47 ST के लिए आरक्षित है अब बात करते हैं लोगसभा सदर से बनने की योगिताई क्या क्या होती है सबसे पहले वो भारत का नागरिक है उसकी नियुम्तम उम्र 25 साल होनी चाहिए उमीदबार पागल या दिवालिया नहीं होना चाहिए यह समिधान की प्रती सच्ची निष्ठा रखता हो और वो किसी सरकारी लाब के पद पर ना हो सांसदों की वेतन और भत्ते की अगर बात की जाए तो यहां यह जानना भी जरूरी है कि समिधान की अनुछेत 106 के मुताबिक सांसदों को यह अधिकार है कि वो कानून बनाकर अपना वेतन और भत्ता तैय कर सके भारती सांसदों के वेतन और भत्ते अलग देशों के सांसदों से अलग होते हैं, जैसे भारत में सांसदों को आवास दिया जाता है, जबकि ब्रिटन में किराई पर आवास लेने के लिए भत्ता दिया जाता है, वहीं अमेरिका के सांसदों को ऐसा कोई भत्ता नहीं मिलता है दरसल साल 1985 में संसद में कानून बना जिसके मुताबिक संसदों के लिए कुछ निश्यक भत्ते जैसे कार्याले भत्ते, अवासिये भत्ते को निर्धारित और संशोधत करने की शक्ती केंद्र सरकार को दी गई थी साल 2018 में सांसदों के वेतन के कानून में संशोधन किया गया था संशोधन में ये प्राधान था कि सांसदों के वेतन भत्ते और पेंशन को हर 5 साल में उसे बढ़ाया जाएगा अब बात करते हैं सांसद को मिलने वाली सालरी और सुवधाओं के बारे में सांसत सदस यानि की वेतन भत्ता और पेंशन अधिनियम 1954 की तहट में एक सांसत को सालरी और अन्य सुविधाई दी जाती है अगर सालरी की बात करें तो एक महिने सांसत को एक लाख रुपे वेतन मिलता है इसके अलाबा एक अप्रेल 2023 से लागो नया नियम जिसके मुताबिक सांसतों की सैलरी और ध्यानिक भत्ते में हर पांच साल में बढ़ोत्री होगी एक सांसत को किसी सदन के सत्र में या किसी समिती की बैचक में उपस्तित होने या संसत सद से जुड़े हुए किसी भी काम से यात्रा करने पर भी भत्ता दिया जाता है। काम के सलसिले में विदेश की यात्रा करने पर भी सांसत को भत्ता दिया जाता है। मिलती है। इसके अलावा उसे मेडिकल फैसलिटी मिलती है। अब बात करते हैं कि आखरकार सीधे तोर पर सांसत के काम क्या क्या होते हैं। एक सांसत अपनी शेत्र में विकास कारियों के अलावा जनता से जुड़े कोई मुद्दे और उनके सवालों को उठाता है। संसत में जब कोई कानून पास होता है तो सांसत वोटिंग कराता है। इसके अलावा वो राश्पती और उप्राश्पती के चुनाओं में सीधी भूमिका निभाता है। वो कई समित्यों में रहकर भी देश और लोगों की भलाए के लिए काम करता है।